आपने मा काली के हर चित्र में यह मुंडमाला जरूर देखी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इतिहास में एक ऐसा भी इंसान था, जिसने देवी मा को एक असली इंसानों के सिर से बनी मुंडमाला चड़ावा में दिया था, आखिर कौन था वह इंसान? सन 1575 में बिश्नुपूर राज्य बंगाल क्षेत्र में अद्वितिय गौरव पर खड़ा था, उस समय पूरे बंगाल पर कबजा करने का सपना लेकर दाउत खान कर्रानी ने बड़ी संख्या में पठान सैनिकों के साथ बिश्नुपूर पर हमला कर दिया, तब पठान सैनिकों की लाशों से भर गया, युद्ध की क्रूरता का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि हम्बीर मलो देव ने हमलावर पठान सैनिकों के सिर काट कर एक मुंडमाला बनाई और उसे दानव संहरक माम रणमाई देवी को उपहार के रूप में चड़ाया और इतिहास में इस युद्ध को मुंडमाला घाट का युद्ध नाम से जाना जाने लगा